जम्मू कश्मीर से कन्या कुमारी था, एहमदाबाद से अगरतला तक बिग ब्लेस, हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान प्याज की खेती के लिए राजिस्तान का सीकर जिला देश भर में अपनी विशेश पहचान रखता है लेकिन इस बार किसान बेहत निराश हैं, किसानों को उनकी लागत का भी पूरा पैसा नहीं मिल पा रहा है बढ़ती महगाई के चलते लागत पिछले साल की बजाए दो गुनी हो चुकी है मौसम में होये बदलावों के चलते क्वालिटी का प्याज तैयार नहीं हो पा रहा है इस कारण पिछले एक महीने से प्याज के एक ही दाम बने वे हैं किसानों का कैना है कि कम भावों के चलते उनको अब तक लागत निकाल पाना भी मुश्किल हो रहा है प्याच की खेती करने वाले किसानों की हालत बेहत कराब है क्योंकि मंडी में 4-9 रुपे प्रती किलो प्याच बिक रहा है ऐसे में किसानों को लागत से भी आधे रुपे मिल रहे हैं पिछली बार प्याज के भाव अप्रेल महीने में प्याज के 9-15 रुपे प्रती किलो थे इस बार ये आदे हो चुके है बढ़ती महगाई के दौर में लागत भी करीब 10 रुपे प्रती किलो आ रही है पिछले साल प्याज की कटाई में प्रती वीगा पर किसान को करीब 4-5 हजार की लागत आती थी जो अब बढ़कर 7-8 हजार रुपे प्रती किलो हो चुकी है इसके साथ ही मौसम में अचानक हुआ बदलावों के कारण फसल भी जुलसी है पिछले एक महिने से प्याज के यही भाव बने हुए है इस बार मौसम की मार से प्याज क्वालिटी का तयार नहीं हो पाया जब तक प्याज क्वालिटी का नहीं होगा तब तक उसके दाम नहीं भड़ पाएंगे जब तक क्वालिटी का प्याज मार्किट में नहीं आता है तब तक यही भाव बने रहने की संभावना है प्याज किसान की लागत तो दोगनी हो चुकी है लेकिन आये लागत की आधी है देश के हर छोटे बड़े दुकानदार स्टोर मालिक को बिग ब्लिस देता है खुशियों के वो पल जिनका हक है आपको बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान क्योैं कार भिल्डियों की खुशियों की खुशियों जिक शुशियों की तो हमांक तो हमांने ख़्युशियों επι करेंदाू